दिल्ली जल बोर्ड, B.S.E.S, टाटा पावर, अलगला यूटिलिटीज ने अपना काम किया है, वो काम करने के बाद सड़कों का रिपेर नहीं किया है, तो आज दिल्ली की जनता तूटी हुई सड़कों से परिशान है। Friday को Assembly में, अर्विन केजरिवाल जी ने ये पत्र मुझे दिया और सरकार से ये रिक्वेस्ट किया कि जुद्ध स्तर पर दिल्ली की सड़कों को ठीक करने का काम किया जाए। आज दिल्ली सचवाले में एक All Ministers Meeting बुलाई गई और जिसमें दिल्ली के Chief Secretary पूरा PWD विभाग मौझूद रहा। और एक Comprehensive Review हुआ PWD की 1400 किलोमीटर सड़कों का कि कौनसी ऐसी सड़के हैं जो पूरी तरह से तूटी हुई हैं जिनका पुनह निर्मान करने की ज़रूरत है। कौनसी ऐसी सड़के हैं जिनके कुछ हिस्से तूटे हुए हैं जहां पर 100 मीटर, 200 मीटर सड़क का फुनह निर्मान करना है। और कौन सी ऐसी सडके हैं जहाँ पे कुछ छोटे-छोटे गड़ें हैं जिनको भरने की जरूरत है तो एक घंटे की बैठक में एक comprehensive review PWD की 1400 किलोमीटर सडकों का हुआ ना सिर्फ इतना दिल्ली सरकार का पूरा cabinet कल से दिल्ली की सडकों पे उतरेगा सब मंत्रियों ने और मैंने खुद दिल्ली के अलग-लग हिस्सों की जिम्मेदारी ली है जहाँ पर हम खुद ग्राउंड पर जाएंगे inspection करेंगे और किस सडक पर किस काम की जरूरत है क्या सडक फिर से मनाने की जरूरत है क्या कुछी हिस्से तूटे हुए हैं क्या सिर्फ पॉट होल्स हैं उसका हम मूल यांकन करेंगे तो मैंने बतौर मुक्यमंत्री साउथ और साउथ इस्ट दिल्ली की जिम्मेदारी ली है सौरभ भारदवाज जी ने इस्ट दिल्ली की जिम्मेदारी ली है गोपाल राय जी ने नौर्ट हीस्ट दिली की जिम्मेदारी ली है केलाश गहलोड जी ने वेस्ट और साउथ वेस्ट दिली की जिम्मेदारी ली है इमरान हुसेन जी ने सेंट्रल और न्यू डली की जिम्मेदारी ली है मुकेश एलावत जी ने नौर्थ और नौर्थ वेस्ट दिल्ली की जिम्मेदारी ली कल सुभे छे बजे से दिल्ली सरकार के सारे मंत्री सडकों का इंस्पेक्शन करेंगे विधायक भी हमारे साथ शामिल होंगे P.W.D. के सारे इंजीनियर्स जिसमें चीफ इंजीनियर्स, सुपरेंटेंडेंडेंट इंजीनियर्स, एक्सियन्स, एईज और जेईज अगले एक हफ़ते में दिल्ली की 1400 किलोमेटर P.W.D. रोड के एक-एक मीटर का इंस्पेक्शन होगा जैसे ही ये इंस्पेक्शन खतम होगा, तुरंट ही अगले हफ़ते से सारी सड़कों के रिपेर का काम युद्ध स्दर पर होगा ऑक्टोबर के महीने में P.W.D. की 1400 किलोमेटर सड़कों को रिपेर करने का टार्गेट P.W.D. विभाग को दिया गया है तो हम ये उम्मीद करते हैं कि जब तक ऑक्टोबर का महीना खतम होगा, यानि दिवाली तक हम सब दिल्ली वालों को एक गड़्धा मुक्त दिल्ली, एक पॉट्छोल फ्री डेली, पॉट्छोल फ्री रोड्स सभी दिल्ली वालों को दे पाएंगे जैसा कि अर्विन केज रिवाल जी ने अपने पत्र में लिखा है, दिल्ली वाले इन टूटी हुई सडकों से परिशान हैं और युद्ध इस तर पर इन सभी टूटी हुई सडकों को रिपेशान हैं झाल